नमस्कार दोस्तों हमारा ये जो वीडियो हम बना रहे हैं कल पाकिस्तान ने बहुत बढ़ा डीसिजन लिया है भारत को अब गालिस्तान तक जाने के लिए रूण देने के लिए वो तयार हो किया है इस बहाने पाकिस्तान पेले उसको अनागानी करता था भारत को पेसेज नहीं देता था तो भारत में अफगानिस्तान जाने का एयर पेसेज बना लिया और अफगानिस्तान में भारी महत्रा में निवेश करके अफगानिस्तान के आर्थिक स्थिती भी सुदार ली और अपनी पाँचों देश कजाकिस्तान, उजबेकिस्तान, तुर्केमिनिस्तान, ताजिक्स्तान और किर्गिस्तान तक का रोड आप लीजिए। अगर यह सही में इंप्लिमेंट होता है, तो मद्य इशिया के लिए भारत का व्यापार के रस्ते खूलेंगे, इसे पाकिस्तान को भोच सारा पेसा मिलेगा, रेविनु मिलेगा, भारत और अफगानिस्तान सभी का भला हो जाएगा, अगर भारत पाकिस्तान अपनी दुश्म से दूर हो सकता है, लेकिर यह पाकिस्तान के उक्मरान और वहां के जो मिलेटरी ओफिसर्स को यह बात समझ में आना चाहिए, अगर वो हो जाती है, तो पाकिस्तान का बहुत बड़ा काम हो जाएगा, इसके अलावा भी कुछ घटना करम एसी हुई है, कि अब गालिस्तान क अंदर अमेरिका भी पाकिस्तान के दोगलेपन से नहराज है, साओधी अरभ और यूए के देश भी पाकिस्तान से नहराज है, क्योंकि वो चाहते है तेल के उपर से उनकी निरवरता खतम हो जाए, साओधी अरभ ने 2030 का एक विजन बना है, जिसके तहत साओधी अरभ एक शेहर बनाने जा रहा है, जिसका नाम नियोंप सीटी रखाये गया है, 2030 तक ये शेहर बन जाएगा, विश्व का सबसे बड़ा एरिया वाइस शेहर होगा, वो चाहता है इसका दुबई की तरज पे विकास करना है, इसके कारण उसने इसराइल के साथ भी अपने संबन शुरू कर दिया है, पाकिस्तान के पचास हजार के करीब वहां के मज्जीतों में जो मुला लोग है, मुल्वी लोग है, उनको भी वापस भगाने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान के इस कदम से हाथ पेर फुलने लगे हैं, च्योंकि 32 लाख लोग यूएई और साओधी अरब में पाकिस्तानी काम करते हैं, उनके अलावा उनको बहुत बड़ी मात्रा में 9 बिलियन डॉलर्स का पेसा मिलता है, अगर वो मिलना बन हो गया, तो पाकिस्तान के हलत तो और ही काला खराब हो जाएगी, इतने लोगों को वो कहां रखेगा और कैसे जौब देगा, औ सब अधिकतर पाकिस्तानी है, जो साओधी अरब के खिलाफ ही वहाँ पे फत्वे दिया करते हैं, जिसके कारण उनको भखाने का निरने ले लिया गया है, अगर ये चीज होती है, तो भारत के मुस्लिमों को भी वहाँ पे जौब मिल सकती है, पर उनको कट्टरपन का पाला नहीं करना होगा वहाँ पे, वहाँ पे धर्मन इरिपेक्श वेलियोस को बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अरब कंट्रीज भी आप कट्टरपन से दूर हटते जा रहा है, और वो नियोम सिटी को बढ़ाने के लिए बहरी मात्रा में निवेश कर रहा है, ये सिटी एसी भारत में और कई देशों में निवेश करना है पेसा, ताकि दो अजर तीस तक इनकी डिमांड तेल की बहुत बुरी तरह से गिर जाएगी, इलेक्ट्रिक के वहाँ आ जाएंगे बजार में, तो इनका तेल को न घरे देगा, इसके कारण ये चाहते हैं कि उससे पेले ही हम इसके लिए इसलामिक कटरता इन्होंने त्याग दी है, और पाकिस्तान का बिलकुल भी OIC में इन्होंने साथ नहीं दिया है, वह ऐसी Organization of Islamic States Conference जो है, उसमें UAE, गतार, इन सब लोगोंने भारत का एक प्रकारता सपोर्ट करा, इससे पाकिस्तान आइसोलेटेड हो गया है, प और मलेशिया का जो महतीर मुहमत था, वो 94 साल की एज के कारण रिटार हो चुका है, तो मलेशिया भी उसके खेमें से निकल गया है, बचा कुचा है टर्की, जो एर्दोगान साब है, जो इसलाम जगत के खलीफा बनना चाहते हैं, और इनकी बहुत पुरानी दुश्मनी अ तंत्र कराया था, इसलिए पूरा अरब कंट्रिस तुर्की के पाकिस्तान की दोस्ती के कारण नहराज है पाकिस्तान से उन्होंने जो तीन अरब डॉलर दिये थे, वो वापस मांगना लिये, एक अरब डॉलर तो चाइना से भीक मांग कर पाकिस्तान ने दे दिये हैं, ले कि साओधी अरब और गर्व कंट्रिस को खेराद के रूप में दे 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 वापस कभी नहीं मांगते दे अब ये खेराद भी मिलना पाकिस्तान को बंद हो गई और 32 लाग पीपूल वहां के पाकिस्तान को निकाल देगा वो आर्मी के अंदर भी भारत के नर्वरे साब जो है वहां की यात्रा करने गए तो भविश्य में हो सकता है कि साओधी अरब का देखरेट के लिए भारत के आर्मी चली जाए पाकिस्तान के राहिल शरीप का कारेकाल जनवरी मेने में खतम हो रहा रहा है तो हो सकता है भारत की सेना वहां पे लग जाए पाकिस्तान को वहां से बिल्कुल हटाया जा रहा है क्योंकि वह कट्टरपन को बढ़ावा देता है और इस समय इरान और साओधी अरब की दुश्मनियां भी बहुत खतरनाग रूप से बढ़ गई है जो शिया सुन्नी कॉन्फिक्ट है इसके कारण भी भारत को एक सेफ जोन के रूप में यह देख काफी अत्तक सफलता प्राप्त कर लिया वह एक ही प्लेटफॉर्म पर आ गया है कतार भी भविश्य में पाकिस्तानियों को अपने देश से बढ़ाने की इच्छाय रखता है कतार से ही प्रेणा साओधी अरब ने पाई है कतार आज दुनिया का सबसे रहिस देश बन चुक पाकिस्तान का जो सीपैक का मामला था चाइना पाकिस्तान एकोनामी कॉरिडोर भी वह प्राकिस्तान में भष्टाचार की वेट चट गया है और चाइना ने उस पर पेसे लगाना बंद कर दिए तो इसके कारण साट अरब डालर का साट बिलियंड का उन्होंने पेसे ले र आगर वो भारत को काबुल तक की रोड का देता है तो दो साल के अंदर उस करद्यों से निकपट सकता है पर वहां का देखना इस्टॉबलिश्मेंट या सेना या कटर पंती लोग इसको विफल करने के लिए कुछ कर सकते तो भारत को इस पर विशयस द्यान देना होगा और पाकिस्तान की सरकार को भी विशयस द्यान दे के आर्थिक संबन दोनों के मजबूत करते हुए दोनों को आगे बढ़ने की सकता है